हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? हम लोग CRENT AFFAIRS पढ़ रहे थे बच्चों, CRENT AFFAIRS के लेक्चर को कंटिन्यू करता हूं, ठीक है। हम लोगों ने उस दिन ब्रिक्स के बारे में पढ़ा, सार्क के बारे में पढ़ा और एसियान के बारे में पढ़ा। एंड मैंने आप लोगों के कमेंट सेक्शन में जाके आंसर्स भी देखे, बहुत सारे लोगों ने भूटान का, कंबोडिया का आंसर दे दिया था। इट्स वेरी वेरी गुड, बड़ा अच्छा लगा देख के बच्चों। प्लीज इसी तरीके से जब CRENT AFFAIRS के सेशंस हम कर रहे होते हैं, मैं अगर आपसे किसी क्वेश्चन को पूछता हूं, ऑनेस्टली ईमानदारी के साथ पॉज किया कीजिए और कमेंट सेक्शन में जाके वो आंसर्स लिखा कीजिए। इससे एक तो मुझे ये पता चलता है कि मेरी मेहनत वेस्ट नहीं हो रही, आप लोग भी उस चीज़ को उतनी ही शिद्दत के साथ पढ़ रहे हैं, और दूसरा आपका भी आंसर सही होता है तो आपको एक फील गुड फीलिंग मिलती है, फील गुड फैक्टर आता है, और गलत होता है तो आप यहाँ गलती जो करेंगे वो कभी भी एग्जाम में रिपीट नहीं होगी, क्योंकि आपको सदैव याद रहेगा कि आपने कमेंट सेक्शन में क्या लिखा था और करेक्ट आंसर क्या था, राइट। तो प्लीज़ कंटिन्यू करें इस जो प्रैक्टिस को जो आप लोगों ने शुरू करी। I am very very thankful to you for that. Please उसको कंटिन्यू रखें, ठीक है। चलिए आज हम लोग तो हाँ, हमने उस दिन एसियान पढ़ लिया था, सार्क पढ़ लिया था और ब्रिक्स पढ़ लिया था। आइए आज कुछ इसी तरह की और बॉडीज के बारे में बात करते हैं। जी ट्वेंटी, ठीक है जी, जी ट्वेंटी को बच्चों प्यार से कहते हैं ग्रुप ऑफ ट्वेंटी, ठीक है जी, ग्रुप ऑफ ट्वेंटी इसका नाम है। आ, हर बॉडी के साथ मैंने आपको एक हल्का सा ज्योग्राफिकल आइडिया देने का प्रयास करा है कि वो बॉडी कहाँ पे है, है ना। तो आप देखिए, अब ये जो उस दिन अपने बात कर रहे थे कि सर ये तो रीजनल कोऑपरेशन की बात अपन कर रहे थे, टॉपिक का असली नाम तो अपन ने रीजनल कोऑपरेशन ही रखा था। फिर अपने ये भी बात करी थी कि ब्रिक्स का एग्जाम्पल अपन ने लिया था, अगर आपको याद हो तो, और ब्रिक्स के एग्जाम्पल में भी अपन ने इस चीज़ को कंसिडर किया था कि ये तो फिर भी ज्योग्राफिकली एक एरिया में रहते हैं, ये तो बिल्कुल डिस्टेंट एरिया है जिसको कनेक्ट करा गया है। तो अपनी ये बात हुई थी कि शायद इनका स्टेज ऑफ डेवलपमेंट या फिर फ्यूचर ओरिएंटेशन में वो कॉमन बात है जिसकी वजह से ये शायद एक दूसरे के साथ जुड़ गए हैं। शायद इनका स्टेज ऑफ डेवलपमेंट या फिर फ्यूचर ओरिएंटेशन में, देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं, मोदी जी को विश्वास नहीं हो रहा कहाँ खड़े हो गए हैं वो। तो इस तरह की ज्योग्राफिकल डिस्टेंस के साथ भी ऑब्वियसली रीजनल कोऑपरेशन की बात हम लोग कर सकते हैं। तो ये हमने पढ़ा। अब जी ट्वेंटी की बात करता हूँ। चलिए आप में से इसमें आ, कितने आ, मास सॉरी कितने फ्लैग्स को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं, चलिए फटाफट देखिए, कोशिश कीजिए। सबसे इजी वाले मैं आपको बताता हूँ जो आपके लिए बताना बहुत आसान होगा। This is very easy, this is very easy, this is very easy, this again is very very easy. ये बहुत आसान है, ये बहुत आसान है। इसका जवाब जो नहीं दे रहा है ऑब्वियसली उसको तो क्या बोलूँ अब मैं। ये बहुत आसान है, ठीक है। तो सारे इजी वाले मैंने मार्क कर दिए। Now I am going to talk about, ये भी थोड़ा आसान है। Let's talk a little bit about, ये भी ब्राज़ील बता ही देगा हर बंदा, ठीक है। तो थोड़े मुश्किल वाले की बात करते हैं। ये जो ब्लू वाला फ्लैग है, ठीक है, ये जो ब्लू वाला फ्लैग है, इस तरीके से दो ब्लू धारियां हैं और उसके बीच में ऐसा है, ठीक है। ये कहाँ का फ्लैग है ज़रा आइडेंटिफाई करने का प्रयास करेंगे आप लोग। इस ब्लू वाले का आंसर दीजिए आप लोग मुझे। आ, देख रहे होंगे आप यहाँ पे ये जो ब्लू वाला फ्लैग है इसका आप मुझे आंसर देवें, पॉज करके फटाफट, क्विकली, कम ऑन, इस ब्लू वाले का आंसर दें। क्या आंसर है जी आपका, बता पाएंगे इस ब्लू वाले का आंसर क्या होगा? हाँ जी, हाँ, ओके। अगर कुछ लोगों ने लिख दिया है कमेंट सेक्शन में आंसर तो मैं बता दूं इसका आंसर है बेटा Afghanistan. This this flag is of, sorry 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 G twenty की बात चल रही थी अपनी, मैं अभी भी सार्क में घुसा हुआ था। दिस इज अर्जेंटीना, ठीक है। एक और फ्लैग के बारे में मैं आपसे बात करता हूँ। ये फ्लैग आइडेंटिफाई करेंगे प्लीज़। ये जो पेप्सी बनी हुई है बीचों बीच और यिन और यांग बना हुआ है एक्चुअली, अगर आप इसका सेंटर देखेंगे ना, हम्म यिन और यांग बोलते हैं इसे। ओरिएंटल कल्चर में इसका बहुत इम्पोर्टेंस है। This is somewhat similar to what we have.
जो अर्धनारेश्वर एक रूप होता है, I don't know how many of you heard this term, Ardhanarishvara का एक टर्म होता है जिसमें सती का भी एक रूप होता है और शिव का भी एक रूप होता है। And half the body is that of a male and the other half is that of a female. उससे कुछ मिलता जुलता ये यिन और यांग कई चीज़ों को रेफर करता है, गुड और बैड को भी रेफर करता है और मेल फीमेल को भी रेफर करता है। तो ये यिन यांग का आ, इसके अंदर आपको एक रूप देखने को मिलेगा यहाँ पे, जो थोड़ा थोड़ा पेप्सी के लोगों के जैसा भी लग रहा है। This is South Korea, ठीक है जी। ये जो आप देख रहे हैं ये साउथ कोरिया का मैप है, बहुत बढ़िया। अच्छा, एक रिलेटिवली थोड़ा शायद आसान, इसका आंसर दे पाएंगे, दिस वन, ये कहाँ का फ्लैग है बता पाएंगे बच्चों? देखिए now that you see जो उसके ऊपर में रिलीजियस सिंबल आपको दिखाई दे रहा है तो आप बता सकते हैं ये तो कि this is some Islamic nation. कौन सा फ्लैग है बताइए? Probably one of the uh, very very progressive uh, and a little liberal and uh, modern uh, Islamic state. The answer is Turkey. Very good. So this is Turkey. ये क्या है? ब्लैक, रेड और बेज क्रोम येलो जो है, what flag is this? A very very uh, we can say automobile capital of the world. हमने बात करी थी इस कंट्री के बारे में कुछ समय पहले, तो आप लोग बता पाएंगे। पॉज करके लिख दें, बहुत सही सोच रहे हैं आप। Yes of course the answer is Germany. बहुत बढ़िया। और किसके बारे में आपसे पूछूं? हाँ, ये फ्लैग के बारे में बताइए। काफ़ी डिफरेंट फ्लैग है। Usually there are very few flags which have probably two stripes. Three stripes वाले फ्लैग तो बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं अपने को। Like this is a three stripe, this is a three stripe, this is a three stripe. Paper leak हो गया। This again has three stripes, this has three stripes. So ये दो स्ट्राइप वाले कम होते हैं। तो इसका आंसर बताएंगे? चलिए लेके चलता हूँ आपको। ये जी ट्वेंटी कंट्रीज हैं और इन जी ट्वेंटी कंट्रीज में देयर इज अल्फ़ाबेटिकली अरेंज किया हुआ है अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील। देखिए क्या कमाल की बात है कि आ, We are talking about a country जिसके लिए फुटबॉल रिलीजन से भी बड़ा है, है ना। फुटबॉल यहाँ पे रिलीजन है। और ऐसा कहते हैं कि भाई ब्राज़ील में अगर किसी को ऐसा आ, किसी के बारे में अगर ऐसा पता चल जाए कि भाई फुटबॉल के मैच में उसने मैच फिक्सिंग करी या ऐसा कुछ करा या टीम को हरवा दिया तो मार दिया जाएगा उस प्लेयर को। और आई मीन शायद और कोई भी गुनाह वहाँ पे फॉरगिवेबल है, बट ये एक ऐसी चीज़ है जिसको माफ़ नहीं किया जाएगा। This is Canada, this is very very this is a common flag. यहाँ पे आपको बहुत जगह दिखाई दे जाता है क्योंकि आपके बहुत सारे कजिन्स रिलेटिव्स वहाँ या तो जा रहे हैं या जाना चाहते हैं। China again a very very common example. European Union का ये फ्लैग है, ईयू। ईयू इज़, मैंने आपको बताया था कि प्रॉबेबली दुनिया की सबसे बड़ी, या प्रॉब्ली क्या ऑफकोर्स दुनिया की सबसे बड़ी रीजनल कोऑपरेशन का एग्जाम्पल, जो बहुत सारी कंट्रीज़ ने एक साथ मिलकर अपना एक कॉमन बैंक बनाया, ईसीबी, यूरोपियन सेंट्रल बैंक, और यूरो नाम की करेंसी को यूज़ करते हैं। उसमें ग्रीस भी है, जर्मनी भी है, फ्रांस भी है, बहुत सारी कंट्रीज हैं। Here's France, Germany, India, Indonesia. So ये दो स्ट्राइप वाला हमारा आंसर है Indonesia. There is Italy, Japan. Japan देखो, इफ यू कैन से, जो अपने खाने के सामान के ऊपर में नॉन वेज वाला लोगो लगा हुआ रहता है, ग्रीन डॉट और रेड डॉट, याद है कि नहीं? बस वैसा ही इनका फ्लैग है। देन देयर इज मेहिको या फिर मैक्सिको, ओके, उनका फ्लैग है। It's very similar to Italy. Italy और मेक्सिको के फ्लैग को अगर आप देखिए, everything is similar. There is a green line, green, maroon, maroon, white stripe, बीच में बस ये है, इतना सा ही फर्क है इटली और मेक्सिको के flag. Here's Russia, Saudi Arabia, South Africa. South Africa again is a very very, देखिए मोस्टली शायद जो क्रिकेट प्लेइंग नेशंस हैं उनके फ्लैग्स हमारे लिए गेस करना थोड़ा आसान होता है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा क्रिकेट मैचेस देखते हैं, तो जब प्लेयर का नाम बताया जाता है, जब उसका स्टैट्स रिवील कर रहा जाता है, तो भी आपको ये फ्लैग देखने को मिलता है। कई बार उनकी कैप्स पे आपको ये फ्लैग देखने को मिलता है, उनकी स्लीव्स पे ये फ्लैग आपको देखने को मिलता है। तो जो क्रिकेट प्लेइंग नेशंस है देखिए उनको आप बहुत ईजिली आइडेंटिफाई कर पाएंगे इसमें से। सो, इसमें से कौन कौन से क्रिकेट प्लेइंग नेशंस हैं बच्चों by the way? So there is England है, there is South Africa, there is India, Australia.
यही क्रिकेट प्लेइंग है सब, बाकी तो क्रिकेट कोई खेल नहीं रहा। अमेरिका में बीच बीच में प्रयास किया जाता है क्रिकेट को पॉपुलराइज करने का, but then they are as of now they are more crazy about American football and baseball. चलिए, तो खैर ये अपन ने देखा, आगे चलते हैं अपने। G twenty leaders meet annually at G twenty summit. हर साल ये लोग एक जी ट्वेंटी समिट रखवाते हैं जिसमें फाइनेंस मिनिस्टर्स, सॉरी, जिसमें कि जी ट्वेंटी यानी कि जो ये ग्रुप ऑफ ट्वेंटी जो है, जो कंट्रीज हैं, these are the countries which probably would be handling lion's share of international trade, world trade, world economy का लगभग uh, सबसे बड़ा हिस्सा जो है वो यही हैं। तो ये वो कंट्रीज़ हैं जो बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं वर्ल्ड इकोनॉमी के लिए। तो इन कंट्रीज़ का जो लीडर्स हैं ये लोग मिलते हैं आपस में। ऑब्वियसली इसका एक सबसेट हो जाता है जी सेवन करके भी, उसकी भी समिट होती है, वो भी मैं आपको बाद में आगे बताऊंगा। फिलहाल जी ट्वेंटी पे फोकस करते हैं। जी ट्वेंटी का हम हिस्सा हैं, ये भी हमारे लिए काफ़ी खुशी की बात है। Finance ministers and bank governors जो हैं वो रेगुलरली मिलते रहते हैं। तो जो लीडर्स हैं वो लोग साल में एक बार मिलते हैं। बाकी जी ट्वेंटी के जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, जो अलग-अलग कंट्रीज़ के जो ब्यूरोक्रेटिक ऑफिसर्स हैं, वो लोग आपस में मिलते रहते हैं और अपने काम को चलाते रहते हैं। चलिए जी आगे चलता हूँ। जो लेटेस्ट जी ट्वेंटी समिट हुई 2019 में, फोर्टीन्थ मीटिंग थी। चलिए, this photograph is like one of those photographs जो uh, हमारे पास होती है अपनी स्कूल की, कॉलेज की, जहाँ पे ग्रुप फोटोग्राफ होती है पूरी क्लास की, और वो हम आजकल इंस्टाग्राम पे डाल देते हैं और फेसबुक पे डाल देते हैं और कहते हैं बताओ पहचानो मैं कहाँ पे हूँ। तो चलो तुम लोग भी जल्दी से पहचानो मोदी जी कहाँ पर हैं, झटपट। दिखाई दे रहे हैं कि नहीं मोदी जी? ये लाइन में कहीं पे दिखे? नहीं सर, यहाँ पे तो सर हमारी नज़रें सिर्फ इसी शख्स के ऊपर रुक जाती है, जस्टिन ट्रूडो, जो कि कनाडा के हैं। ये लाइन में, अरे ये रहे मोदी जी। ठीक है जी, तो मोदी जी आपको दिखाई दिए, बहुत ही बढ़िया जी। अच्छा जी, इसके बाद में सवाल हमारे सामने क्या है कि भाई ये मीटिंग कब हुई, चौदह फोर्टीन मीटिंग कहाँ पे हुई, कैसे हुई, ये पूछा जा सकता है। ट्वेंटी एट से ट्वेंटी नाइन्थ जून two thousand nineteen, अट्ठाईस उनतीस जून 2019 को ये मीटिंग हुई। मोस्टली जितने भी ये मीटिंग्स के बारे में अपने लेटेस्ट डेटा अपने को 2019 का ही दिया हुआ है, तो महीना और डेट थोड़ा याद रखना पड़ेगा। 2018 वाली जो जी ट्वेंटी की समिट थी या जी ट्वेंटी की मीटिंग थी वो ब्यूनस एयर्स अर्जेंटीना में हुई थी। तो याद रख लेना कि जब मैंने सर फ्लैग्स को देखा था, सारे फ्लैग्स को जब मैंने देखना शुरू किया था, तो सबसे पहला जो फ्लैग था वो अर्जेंटीना का था।
तो अब मेरे को जब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि करंट वाला कहाँ हुआ तो मैं 2019 का बताऊंगा, जो कि मुझे पता है कि ओसाका जापान में हुआ है, ओसाका जापान में हुआ है। और उससे पहले वाला, पहले वाला यानी कि फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला यानी कि अर्जेंटीना, ब्यूनस एयर्स। और 2020, 2020 वाला कहाँ पे होगा, तो मैंने देख लिया कि भाई डोनाल्ड ट्रंप जो हैं 2019 की मीटिंग में जब आए तो किसके साथ सबसे ज़्यादा फ्रेंडली होने का प्रयास कर रहे हैं। देखिए किस प्रकार बाकी सारे लोग हाथ ऊपर करके फ़ोटो खिंचा रहे हैं, लेकिन ये अलग ही अपनी बकैती कर रहे हैं। तो उसको पता था बेचारे को, डोनाल्ड ट्रंप को पता था कि अगला 2020 में होने वाला है जी रियाद सऊदी अरबिया में, तो चलो इससे दोस्ती बना लेते हैं, तो अगली मीटिंग में भी अपनी इज्जत अच्छी होगी और अपने को फर्स्ट रो में खड़ा करा जाएगा। ठीक है, ये हमारे दुनिया के विलन नंबर वन शी जिनपिंग, ठीक है ना, बड़े बड़े लोग हैं, व्लादिमीर पुतिन साहब हैं, बोल्सोनारो है, ठीक है जी, ये जापान का बंदा, ठीक है, एब। चलिए बहुत बढ़िया बात है। तो अपने को क्या ध्यान रखना है, फोटो में सबसे पहले अर्जेंटीना था तो 2018 वाला अर्जेंटीना में हुआ, 2019 वाला जो था फोटो में ही लिखा हुआ था Osaka, G twenty Osaka summit, ठीक है जी। और 2020 कहाँ पे है, 2020 सर रियाद सऊदी अरबिया में है। फिर एक सवाल आ जाएगा कि सर आपने सबका बता दिया, ये भी बताइए इंडिया में कब होने वाली है। तो हमने देखा कि भाई इंडिया कहाँ पे है, सेकंड लाइन में है। देखो कहाँ पे है, ये फर्स्ट लाइन हो गई, ये सेकंड लाइन हो गई। सेकंड लाइन यानी कि ट्वेंटी ट्वेंटी तो हो गया था, तो twenty twenty second, twenty twenty two की बात कर लेते हैं, 2022 की बात कर लेते हैं। 2022 का जो है वो इंडिया में होगा and it will also be the seventy fifth independence anniversary. तो बहुत अच्छी बात है, बड़ी बात है, जी ट्वेंटी की समिट को अपने होस्ट कर रहे होंगे, ठीक है जी। तो बहुत अच्छी बात है, ये सारा डेटा अपने को याद रखना है। 18 पहले वाला, पहले वाला यानी कि सबसे पहले जिसका फ्लैग आया था अर्जेंटीना। 19 तो मुझे याद ही है कि सर ओसाका में हुआ था। 20 जो है मुझे पता चल गया था कि डोनाल्ड ट्रंप जो है रियाद सऊदी अरबिया वाले बंदे के साथ ज़्यादा घुल मिल रहा है, और सेकंड रो में मोदी जी खड़े थे, इसलिए ट्वेंटी ट्वेंटी सेकेंड में इंडिया में होगा। बताइए ये बातें याद हो गई कि नहीं याद हो गई? जल्दी रिपीट कीजिए मेरे साथ में। 18 कहाँ पे हुआ? जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी याद रख लो। ये कंफ्यूजन रहती है कि सर हमें कैसे याद रखा कौन सा ब्रिक्स का था कौन सा कहाँ का था। तो ठीक है, जी ट्वेंटी में हम लोग ट्वेंटी के बारे में भी बात करेंगे, नाइनटीन के बारे में भी बात करेंगे, एटीन के बारे में भी बात करेंगे और ट्वेंटी टू के बारे में भी बात करेंगे। जी ट्वेंटी में हम लोग सब के बारे में बात करेंगे। तो अट्ठारह कहाँ पे हुआ सर? सबसे पहले जो आया अर्जेंटीना में हुआ। उन्नीस कहाँ पे हुआ सर? ओसाका में हुआ। बीस कहाँ पे हुआ सर? सऊदी अरबिया में होगा, रियाद में। और बाईस कहाँ पे होगा? इंडिया में होगा। बात समझ में आई कि नहीं? ए ओ।
हाउसी। चलो बढ़िया है। तो इस तरीके से जी ट्वेंटी की बातें भी हम लोगों ने सीख ली। आगे चलता हूँ। बिम्स्टेक नाम का एक नया इंस्टीट्यूशन है, ये शायद आप लोगों ने चांसेस है कि कम चांसेस है कि नाम सुना होगा, क्योंकि एशियान वगैरह तो आपको स्कूल करिकुलम में भी नाम ज़रूर सिखाया जाता था, सार्क का नाम भी स्कूल के दिनों में हम लोगों को बताया जाता था, लेकिन ये बिम्स्टेक जो है, आइए देखते हैं क्या है ये बिम्स्टेक। ये बिम्स्टेक बिम्स्टेक क्या है? ये बिम्स्टेक बिम्स्टेक, ठीक है। तो बिम्स्टेक जो है, एरिया देख लो सबसे पहले तो, हर बार मैं आपको कोशिश करता हूँ कि ज्योग्राफिकल थोड़ा रीजन भी समझाऊं। तो ये हाँ सर, ये तो प्रॉपर रीजनल कोऑपरेशन का मॉडल है सर, पता चल रहा है इसको देख के तो कि ये सौ टका रीजनल कोऑपरेशन के बारे में बात कर रहे हैं। और एक और चीज़ देखो, यहाँ पे हमने सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर तक लिया है, ये एरिया इसमें कवर्ड नहीं है। सो इससे ये भी पता चल रहा है that there is not going to be any Afghanistan, Pakistan, ये लोग इसके हिस्सा नहीं बन रहे हैं। हाँ, ये हिस्सा नेपाल का है, आपको पता ही है बच्चों, ये हिस्सा जो है वो नेपाल का है। नेपाल की जो रीजन है उसको हमने कवर किया है, भूटान की रीजन को भी हमने कवर किया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अब बात करते हैं कि बिम्स्टेक की क्या कहानी है, व्हाट इज़ इट लाइक. तो भाई सबसे पहले इसका नाम था बिस्टेक, सबसे पहले इसका नाम था बिस्टेक। बिस्टेक का मतलब क्या हो गया? बिस्टेक का मतलब ये हुआ बेटा कि पहले ना सिर्फ चार ही मेंबर्स थे, पहले सिर्फ चार ही मेंबर्स थे। कौन से चार मेंबर्स थे जी? सर पहले जो चार मेंबर्स थे वो थे Bangladesh, India, then we have Sri Lanka and then we have अपना Thailand, right? Thailand was a part of the group. जी हाँ sir, Thailand was also a part of the, one second, हाँ सर, तो ये मिटा दूँ मैं ज़रा। तो शुरू शुरू में सर इंडिया था, श्रीलंका था, बांग्लादेश था और थाईलैंड था।
ठीक है, तो BIST हो गया। और BIST का मतलब क्या हो गया? बांग्लादेश, इंडिया, श्रीलंका, थाईलैंड। और EC का मतलब उस समय था इकोनॉमिक कोऑपरेशन, इकोनॉमिक कोऑपरेशन। ठीक है जी, तो Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic cooperation पूरा नाम इसका हो गया। फिर क्या हुआ? फिर आ, अच्छा, ये सब कुछ कब हो रहा है? सिक्स्थ जून 1997 की ये कहानी है। सिक्स्थ जून 1997 की ये कहानी है। इसके बाद में मलेशिया जो है, सॉरी म्यांमार जो है, बर्मा कहा जाता था कभी से, म्यांमार जो है उसने ज्वाइन किया 22 दिसंबर 1997 को। आप लोग प्लीज़ थोड़े से नोट्स लिखें ये वाले, है ना, ये जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ ये आप लोग लिखें कि भाई पहले चार ही मेंबर्स थे, इसीलिए Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand economic cooperation इसका नाम था। उसके बाद में यहाँ पे म्यांमार आया। कभी आया जी म्यांमार? सर म्यांमार आया था 22 दिसंबर 1997 को। म्यांमार सर आया 22 दिसंबर 1997 को, आपको दिखाई देगा 22 दिसंबर 1997, है ना, होप आप लोगों को दिख रहा है ये। 22 दिसंबर 1997 को म्यांमार आ गया। तो अब ये बन गया Bangladesh, India, Myanmar, Sri Lanka, Thailand, BIMSTEC बन गया। क्या बन गया जी? बिम्स्टेक बन गया, बिम्स्टेक बन गया। बहुत अच्छी बात है। अभी तक इसका नाम कंट्री के नामों के ऊपर ही था, there was no other logic involved. फिर क्या हुआ सर? फिर ये हुआ कि सर 2004 में नेपाल और भूटान भी जुड़ गए। तो ये नेपाल यहाँ पे और ये अपना भूटान यहाँ पे, ठीक है ना, तो ये लोग भी जुड़ गए। तो जब ये लोग जुड़े तो दे रियलाइज कि यार अब ऐसे लोग जुड़ते जा रहे हैं तो नाम को कब तक एक एक ऐड करते जाएंगे, और फिर बबम बिमिनस्टेक तो बड़ा विचित्र सा नाम हो जाएगा, क्योंकि एक और बी जुड़ा है भूटान का और एक एन जुड़ा है नेपाल का, तो नाम बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो उन्होंने अपना नाम बिम्स्टेक ही रखा। और देखो ऑब्जर्व करने वाली बात है कि यहाँ पे जब अपने बात कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या था, BIST के बाद में हाइफन के बाद EC था, यहाँ पे भी BIMST के बाद में हाइफन के बाद EC था, यानी कि पहले कंट्रीज़ के नाम है और फिर इकोनॉमिक कोऑपरेशन लिखा हुआ है। लेकिन जो आखिरी बार वाला जब आप देख रहे हैं या फाइनल जो आप प्रारूप आपके सामने आ रहा है, वहाँ पे देखिए कोई हाइफन वगैरह नहीं है, डायरेक्टली बिम्स्टेक है। क्यों? क्योंकि अब जो ये BIMST है, this is no longer the name of a country, this is no longer an acronym of country. What is this sir? इसका मतलब है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral technical and economic cooperation. ध्यान से सुनिए, Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical and economic cooperation. ये अपना बेटा पानी जो है ये बे ऑफ बंगाल का पानी है, बंगाल की खाड़ी जिसे कहा जाता है। इंडिया में एक तरफ नीचे इंडियन ओशन आता है, एक तरफ अरेबियन सी आता है, एक तरफ में बे ऑफ बंगाल आता है। तो ये जो बंगाल की खाड़ी है, इन सारे ही कंट्रीज़ पे कहीं ना कहीं थोड़ा ना थोड़ा इस इसका असर पड़ता है। ऑल्दो नेपाल एंड भूटान थोड़ा लैंडलॉक्ड हैं, बट फिर भी they are now a part of this. तो बे ऑफ बंगाल नाम हो गया, बे ऑफ बंगाल याद रहेगा। उसके बाद में क्या है, आई से इनिशिएटिव, किस चीज़ का initiative? For multi sectoral and technical and economical economic cooperation. ठीक है जी, multi sectoral technical and economic cooperation, multi sectoral technical and economic cooperation, ये इसका पूरा नाम हो गया। ठीक है जी, तो क्या नाम है बताइए ज़रा अच्छे से। Bay of Bengal initiative for multi sectoral and technical economic cooperation. ठीक है जी, बी से बे ऑफ बंगाल, आई से इनिशिएटिव, एम और एस से मल्टी सेक्टरल, टी से टेक्निकल और ईसी से आपको पता है शुरू से ही इकोनॉमिक कोऑपरेशन था। तो ये बिम्स्टेक का नाम हो गया। ठीक है जी बच्चों, ये आपने देख लिया बिम्स्टेक का नाम। ओके, तो ये भी एक चीज़ पता चली। अच्छा, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है ये मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा थोड़ा सा जूम करके। I hope आप ये पढ़ पा रहे हैं, राइट। तो क्या है कि इनिशियली जब इसे बनाया गया था बच्चों, जब बिम्स्टेक को बनाया गया था, कब बनाया गया था सर? सिक्स्थ जनवरी सिक्स्थ जनवरी 1997 को बनाया गया था, राइट। सिक्स्थ जनवरी सिक्स्थ जनवरी 1997 को बनाया गया था बेटा। हाँ सर। अच्छा, इसी के साथ एक ये और चीज़ पता चली कि बिम्स्टेक का हेडक्वार्टर्स कहाँ पे है? ढाका बांग्लादेश में है। शायद इसीलिए जिद करके इन्होंने अपने नाम से शुरू करवा दिया ऑर्गेनाइजेशन को, बांग्लादेश का नाम सबसे पहले रख दिया। ठीक है, इस तरीके से ऑब्वियसली ये लॉजिक की बात नहीं है, ये बस ऐसे ही याद रखने के लिए बता रहा हूँ कि बिम्स्टेक का नाम बी से स्टार्ट होता है, इसीलिए वहाँ पे उन्होंने अपना हेडक्वार्टर भी वहीं पे रखवा लिया। ओके जी, बहुत अच्छी बात है, ढाका में इसका हेडक्वार्टर हो गया। अब अपने बात कर रहे हैं कि जब बना था तो छह सेक्टर पे फोकस कर रहा था, it was focusing on six sectors. कौन से थे वो छह सेक्टर बेटा? Trade, technology, energy, transport, tourism और फिशरीज। One two three four five six, ये छह सेक्टर पे फोकस करा जा रहा था। ट्रेड पे, टेक्नोलॉजी पे, एनर्जी पे, ट्रांसपोर्ट पे, टूरिज्म पे और फिशरीज पे। ठीक है, तो बहुत आसान है। देखो सारा टी ही भरा पड़ा है, एक टी से ट्रेड है, एक टी से टेक्नोलॉजी है, एक टी से अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो ट्रांसपोर्ट है, एक टी से टूरिज्म है, तो चार तो आपके पास में टी ही हो गए। Trade, transport, tourism and technology. Technology उनके नाम में ऐसे भी मेंशन है तो टेक्नोलॉजी आना ही चाहिए। आ, तो ट्रेड हो गया, ट्रेड हो गया, टेक्नोलॉजी हो गया, ट्रांसपोर्ट हो गया और टूरिज्म हो गया। बहुत अच्छी बात है सर, चार तो ये हो गए, बाकी क्या बचा? एक बचा एनर्जी और एक बचा फिशरी। बे ऑफ बंगाल की बात कर रहे हैं, इतने ज़्यादा एक्वा, इतनी मरीन सोर्स के ऊपर आपका नाम है तो ऑब्वियसली फिशरीज तो वहाँ पे आना ही चाहिए। बहुत अच्छी बात है। तो ये सारी बात भी अपने को समझ में आई। उसके बाद में इवेंचुअली क्या हुआ कि जी जब शुरू किया गया था तो इन छह चीज़ों पे फोकस रखा गया था, लेकिन फिर 2008 में आप लिख सकते हैं जो 2008 में फिर और भी कई एरियाज में इसको एक्सपैंड करा गया, जैसे कि agriculture, public health, poverty alleviation, counter terrorism, environment, culture, people to people contact and climate change. और भी आठ नौ एरियाज में इसको एक्सपैंड कर लिया गया। तो आप लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? आप ये लिख सकते हैं कि जी शुरुआती दौर में ये, शुरुआती दौर में ये छः फील्ड्स पे फोकस करता था, छः फील्ड पे इसका फोकस था, जिसमें कि trade, technology, energy, transport, tourism और फिशरीज था। और उसके बाद में ये और नौ एरिया में एक्सपैंड हो गया। बहुत ही बढ़िया। तो सिक्स एरिया से स्टार्ट हुआ था और फिर 2008 में इसको नौ और सेक्टर्स में एक्सपैंड करवा दिया गया। बहुत बढ़िया। तो ये बिम्स्टेक की बात अपने को पता चली। इसके बाद में अच्छा, अब ये पीएम की जब ओथ सेरेमनी हुई, मोदी जी की जब ओथ सेरेमनी हुई, प्रधानमंत्री बने वो 30 मई 2019 को दोबारा जब उनका पुनर्चुनाव में वो निर्वाचित हुए, तो फिर यहाँ पे आ, मोदी जी ने क्या किया जी कि सबको बुलाया अपनी स्वेरिंग इन सेरेमनी में। तो जो अपन ने नाम पढ़े थे, श्रीलंका का नाम अपन ने पढ़ा, बांग्लादेश का नाम अपन ने, बांग्लादेश का नाम पढ़ा, श्रीलंका का नाम पढ़ा, नेपाल भूटान का नाम पढ़ा, थाईलैंड का नाम पढ़ा, है ना, और कौन है, म्यांमार का भी नाम पढ़ा। ये सारे लोग मोदी जी की इस सभा में आए, पीएम ओथ सेरेमनी में एज अ इनवाइटेड गेस्ट इन्होंने ग्रेस करा ओकेजन को। न्यू दिल्ली दिसंबर 11 2019, यहाँ पे क्या हुआ कि भाई department of agricultural research and education, ये बॉडीज के नाम बताए जा रहे हैं जिन्होंने ये एक समिट रखी, एक इन्होंने एक इंटरनेशनल सेमिनार रखा। नाम आप पढ़ पा रहे हैं क्या बच्चों? यहाँ पे जो नाम मैंने लिखा है देखो बाहर, एक सेकंड ना, ये पोस्टर जो है climate smart farming system, international seminar on climate smart farming system, ये रखी गई। इसमें सारे ये लोग मिले अलग अलग कंट्रीज के। किसने इसको ऑर्गेनाइज कराया था, who had organise this? तो हमने बोला है department of agricultural research and education, ministry of agricultural research and farmers welfare, and उसके बाद में Indian council of agricultural research. इन लोगों ने मिलके इस इवेंट को ऑर्गेनाइज करा था। तो देयर इज एग्रीकल्चर रिसर्च और एजुकेशन का जो डिपार्टमेंट है वो, जो मिनिस्ट्री है एग्रीकल्चर रिसर्च और फार्मर वेलफेयर की, and plus Indian council of agricultural research. तो एमसीक्यू में क्वेश्चन ऑल्दो थोड़ा लॉन्ग शॉर्ट है बट पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशंस थी उस ग्रुप में या कौन सी इनमें से नहीं थी जिन्होंने क्लाइमेट स्मार्ट फार्मिंग सिस्टम के ऊपर में इंटरनेशनल सेमिनार रखा था। तो इसी के साथ हमारे बिम्स्टेक की बात भी ख़त्म हो जाती है। तो हमने आज जी ट्वेंटी के बारे में बात करी और बिम्स्टेक के बारे में बात करी, बहुत अच्छी बात है। अब हमको हमारे अच्छा, कई लोगों के ये फ़ोन कॉल्स आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं कि सर हमें नहीं समझ में आ रहा कि हमें AFFAIRS, क्या हो गया बेटे, आ, कि सर हमें नहीं समझ में आ रहा कि हमें AFFAIRS कहाँ से पढ़ना है, आ, कौन सा एरिया है जहाँ से हमको सर AFFAIRS पढ़ के कवर करना है। तो बेटा ये तो बहुत ही मतलब तुम लोग डैश पने कर रहे हो। ऐसा सवाल तुम्हें एक्चुअली पूछना नहीं चाहिए मेरे प्यारे बच्चों। क्यों नहीं पूछना चाहिए? इसलिए नहीं पूछना चाहिए कि भाई अब तुम लोगों को आईसीएसआई का जो, क्या हुआ बेटा इसको, आपकी स्क्रीन पे ये सही चल रहा है कि नहीं?
या तो अपने बात कर रहे थे कि आ, ये तीन एजेंसीज के नाम अपन ने पढ़ लिए जिन लोगों ने इस इवेंट को कंडक्ट करा। और मैं आपको कह रहा था कि क्वेश्चन आपको एग्जाम में ऐसा पूछा जा सकता है कि भाई इनमें से कौन सी एजेंसी थी नहीं थी। Although it's a distant shot, not very significant. चलो अब हम बात करते हैं कुछ इंडियन नेशनल बॉडीज़ के बारे में। हम लोगों ने बहुत सारे इंटरनेशनल बॉडीज़ के बारे में बात करी। अब आपके सिलेबस में कुछ तो ये कई लोगों का ये क्वेश्चन रहा है, मैसेज करते हैं, फ़ोन करते हैं, पूछते हैं कि सर हम लोगों को CURRENT AFFAIRS कहाँ से पढ़ना है सर, અરે એટલું બધું વાસ્ટ છે, ક્યાંથી ભણવાનું છે, મારે તો કશું ખબર જ ના પડે। तो भैया एक सिंपल सी बात है, <clears throat> देखिए आप शायद दुनिया के सबसे बाउंड्री लेस सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहे हैं, इस चीज़ को समझिए। जीके CURRENT AFFAIRS ये एक ऐसी चीज़ है बेटा जिसका कोई बाउंड्री है ही नहीं, राइट? इसकी कोई बाउंड्री ही नहीं है। There is no boundary to GK and CURRENT AFFAIRS. But at least ICSI ने uh, बहुत ही क्लियर uh, डिमार्केशन करा है, आपको एक स्टडी मटेरियल दिया है और उसी की चीज़ों को हम लोगों को पढ़ना है। वो स्टडी मटेरियल हम आप लोगों को ऑलरेडी प्रिंट करवा के अवेलेबल करवा चुके हैं। कोई अगर बच्चा जिसने अभी तक कलेक्ट नहीं किया है तो प्लीज़ झेलम मैम से कांटेक्ट करे, राहुल सर से कांटेक्ट करके उसको अवेल करे। और अब आप पहले मेरा वीडियो देख लो, फिर वो वाला मटेरियल खोल के वहाँ से पढ़ो। There will be nothing जिसको कि कवर नहीं किया गया होगा। कुछ कुछ चीज़ें वीडियो में ऑफकोर्स थोड़ी ज़्यादा बताई होंगी, तो नाइस टू नो इन्फॉर्मेशन है, याद रह जाए तो अच्छी बात है, नहीं रहे तो भी कोई बात नहीं है, आपको किताब वाली चीज़ को पढ़ना है, ठीक है जी। तो प्लीज़ इस तरह का डाउट या इस तरह की परेशानी में ना आए। इनफैक्ट अब हर सब्जेक्ट के लिए मैं ये बात साफ कर देना चाहता हूँ यहाँ पे कि आप लोगों को स्टडी मटेरियल दिया गया है प्रिंट करवा के, उस वो आपकी बाइबल है, वही गीता है, वही कुरान है, उसी का एक लिमिट रहेगा, उसी का एक यूनिवर्स है, वही दायरा है, उसके अंदर की चीज़ों को ही हमें पढ़ना है, ठीक है जी। तो परेशान नहीं होना है। पहले कोई भी सब्जेक्ट हो, चाहे लॉ की बात हो, चाहे इकोनॉमिक्स की बात हो, पहले वीडियो अटेंड करो, फिर आईसीएसआई वाली किताब से पढ़ लो, ठीक है जी। आ, मेरे जो जितने भी पीपीटीज रहती हैं उनमें 90% ऑफ द टाइम्स जो आईसीएसआई की किताब में जो पोर्शन है वो सारा का सारा मैं अपनी पीपीटी में डालता हूँ। हालाँकि उसका प्रेजेंटेशन का तरीका चेंज कर देता हूँ थोड़ा, ताकि वो थोड़ा कम आ, भारी भरकम लगे और थोड़ा मैनेजेबल लगे, और कोई बात नहीं है। चलिए तो अभी आगे कंटिन्यू करते हैं, अपने नेशनल बॉडीज़ के बारे में पढ़ लेते हैं ज़रा। हम बहुत सारे इंटरनेशनल बॉडीज़ की हमने बात करी, now we gonna study a little bit about our national bodies. अब इसमें आपको नीति आयोग की बात पढ़नी है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ना है, सेबी के बारे में पढ़ना है, CCI competition commission of India के बारे में पढ़ना है, insolvency and bankruptcy board of India IBBI and institute of company secretaries of India ICSI. Some of the biggest institutions and some of the most vital and important institutions.
to your career, to your curriculum. देखिए नीति आयोग के बारे में तो बेटा आपने इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा ही होगा कि प्लानिंग कमीशन को हटा के नीति आयोग को लाया गया, यस और नो? हाँ जी sir. RBI reserve bank of India, sir Gandhi ji हमारी जेब में होते हैं तो उनका एड्रेस उसके नीचे आरबीआई का ही लिखा हुआ रहता है। SEBI securities exchange board of India, ये जो टॉपिक है ना सेबी, सीसीआई, आईबीबीआई, ये तीन टॉपिक बेटा आपके पूरे सिलेबस में कहीं पीछा नहीं छोड़ने वाले। आपको लॉ में भी इनका नाम सुनना पड़ेगा, एग्जीक्यूटिव के स्टेज में इनको और डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, प्रोफेशनल की स्टेज में तो और भी ज्यादा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। तो इनको पढ़ाते समय अगर मैं आपको दो चीजें ज्यादा बता दूं तो आपको बुरा नहीं मानना चाहिए, आपको यही समझना चाहिए कि भविष्य में आपको इनके बारे में बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ना है। तो सेबी जो है वो इंडिया का जो स्टॉक मार्केट है बच्चों, शेयर बाजार जिसे हम कहते हैं, उसका रेगुलेटर है, उसका रेगुलेटर है, उसको रेगुलेट करता है, मैनेज करता है, कंट्रोल करता है, ध्यान रखता है कि कहीं कोई घोटाला ना हो, कहीं कोई फ्रॉड ना हो। इन सारी चीज़ों का ध्यान रखने के लिए सेबी का नाम हमें दिया गया है। CCI competition commission of India जो ये प्रयास करती है कि इंडिया में कहीं कोई मोनोपोली ना क्रिएट करे, डोमिनेंट पोजीशन को अब्यूज ना करे, दूसरे लोगों को compete करने से रोका जाए या ऐसे सिचुएशंस पैदा करे जाएं कि दूसरा कोई कॉम्पिटिटर या दूसरा कोई प्लेयर मार्केट में ऑपरेट ही नहीं कर पा रहा है, ऐसी सिचुएशन, ऐसी हालात पैदा ना हो, इस दिशा में काम करता है अपना सीसीआई यानी कि competition commission of India. IBBI is insolvency and bankruptcy board of India. आजकल ये काफ़ी बजवर्ड बन चुका है। आईबीसी कहते हैं इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड 2016 का, जिसमें कि कंपनीज को कैसे लिक्विडेट होना है, किस तरीके से वाइंड अप होगा, इन सारी चीज़ों के ऊपर में काफ़ी चर्चा हुई है, तो ये भी आपको ध्यान रखना। और आईसीएसआई तो ऑब्वियसली आपका ज़िंदगी भर आल्मा माटेर रहेगा। क्या मतलब होता है बेटा आल्मा माटेर का? जल्दी से पॉज करके बताओ तो, आल्मा माटेर का मतलब क्या होता है बेटा? बताओगे आल्मा माटेर का मतलब क्या होता है? आल्मा माटेर, आल्मा माटेर का लिटरल मीनिंग क्या होता है? जल्दी से पॉज कर दो, पॉज कर दो, बता दो, बता दो, बता दो। आल्मा माटेर का मतलब यूं तो होता है बच्चों माई नरिशिंग मदर। क्या मतलब होता है सर? माई नरिशिंग मदर मतलब होता है, बट प्रैक्टिकल सेंस में इसे यूज किया जाता है उस इंस्टीट्यूशन के लिए, उस स्कूल कॉलेज के लिए जहां पे आप कभी पढ़ते थे, यानी कि जहां के आप एलुमनाई हैं, ठीक है, जहां पे आप कभी पढ़ते थे, तो आपकी एक्स स्कूल, आपकी एक्स कॉलेज, आपका एक्स इंस्टीट्यूट जो है वो आपका बन जाता है आल्मा माटेर। तो बात अपने कर रहे थे ये अल्मा माटेर की, तो अपने को पता चल गया जी अल्मा माटेर जो होता है वो आपका एक्स इंस्टीट्यूट जो है उसको हम कहते हैं अल्मा माटेर माई नरिशिंग मदर। ठीक है जी, तो चलिए, तो आईसीएसआई तो आपका अल्मा माटेर जीवन भर रहेगा ही। आगे चलते हैं। अब सबसे पहले हम बात कर रहे हैं नीति आयोग के बारे में। तो ये हमारे चाचा जी, ठीक है, प्लानिंग कमीशन हुआ करता था कुछ इस तरीके का, जिसको इसने रिप्लेस कर दिया। ये प्लानिंग कमीशन तो आप लोगों को पता ही है बच्चों, 1950 में सेटअप हो गया था, राइट। 2014 तक ये चला, 1950 से लेके 1950 से लेके 2014 तक ये प्लानिंग कमीशन चली। इन्होंने इस दौरान इन्होंने सॉरी इन्होंने इस दौरान क्या किया, 12 फाइव ईयर प्लान्स बनाए। इन्होंने इस दौरान 12 फाइव ईयर प्लान्स बनाए और उसके बाद में इवेंचुअली ऐसा लगने लगा कि जी स्पेशली ऑफ कोर्स आपने देखा कि गवर्नमेंट यानी कि रजीम का चेंज हुआ और 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाई है, नरेंद्र मोदी हमारे प्रधानमंत्री बने, तो उन्होंने ऐसा कहा कि भाई ये सेटअप को चेंज करना है और इसकी जगह पे हम लाएंगे नीति आयोग। ठीक है जी, इसकी जगह पे हम लाएंगे नीति आयोग। आ, क्या क्या बेसिक कारण था, क्या फंडा था नीति आयोग को लाने का? What was the difference between what it was, like what Planning Commission was and what NITI Aayog was planning to be? चलिए देखते हैं। तो नीति आयोग जो है, नीति आयोग जो है बच्चों, it is कहाँ गया जी हमारा national institute for transforming India, ठीक है ना जी, इंडिया को ट्रांसफॉर्म करने के लिए जिस इंस्टीट्यूशन को बनाया गया उसका नाम रख दिया नीति आयोग, ऐसा नाम। ये बेसिकली बच्चों चाइना की एक बॉडी है, चाइना की एक बॉडी है जिसको चाइनीज़ गवर्नमेंट ने बनाया अपने डेवलपमेंट प्रोसेस के दौरान और अपने प्लानिंग के प्रोसेस को रिवैम्प करने के लिए। उसी बॉडी को मॉडल करके, उसी बॉडी को एज अ स्टैंडर्ड या बेस रखते हुए हमने भी नीति आयोग की आ, स्थापना की। अब नीति आयोग का प्राइम मिनिस्टर कौन है जी? सॉरी <laughs> नीति आयोग का चेयरपर्सन कौन है? Chairperson of NITI Aayog is the prime minister. तो जो भी प्राइम मिनिस्टर हैं वो नीति आयोग के चेयरमैन बन गए। It was established on first January 2015, 2015 से ये शुरू हो गया नीति आयोग का काम। बहुत अच्छी बात है जी, 2015 से नीति आयोग का काम शुरू हो गया। अब यहाँ पे ये बात देखनी है कि जो सवाल मैं आपसे पूछ रहा था कि आखिर क्या ज़रूरत थी, क्या कारण था जिसकी वजह से ये करना पड़ा, तो एक नया वर्ड आया नीति आयोग की वजह से जिसे हम कहते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। क्या कहते हैं? एक वर्ड आया जिसे हम कहते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का मतलब क्या हुआ जी कि प्लानिंग कमीशन जो थी, प्लानिंग कमीशन जो थी it was more of a central government agency जो कि शायद पूरी कंट्री के लिए प्लानिंग कर रही थी, and states did not have a very important role to play. जो राज्य थे उनका एक बहुत बड़ा भूमिका नहीं था। तो नीति आयोग ने इसको विजुअलाइज किया कुछ इस तरीके से कि let let the state and centre play and let they be footed at an equal spots, और दोनों को एक जैसा अधिकार मिले पार्टिसिपेट करने का, और वो लोग कोऑपरेट करते हुए state government and central government दोनों अपने तरीके से किसी सोल्यूशन तक पहुंचे, रादर देन कि सेंट्रल गवर्नमेंट प्लानिंग करे और उसे थोप दिया जाए, उसे इंपोज कर दिया जाए हर स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर। ये एक बेसिक ब्रॉड डिफरेंशिएशन था, एक डिफरेंशिएटिंग फैक्टर था नीति आयोग का ओवर प्लानिंग कमीशन। ठीक है जी, क्या है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म नाम का वर्ड मैंने आपको बताया। चलिए लेट्स मूव अहेड। ये uh, मोदी जी की ट्विटर वॉल है जिसमें उन्होंने फर्स्ट जनवरी 2015 को ये काफ़ी सारे ट्वीट्स करे। क्यों नहीं हो रहा ये जूम, कोई बात नहीं। NITI Aayog will emerge as an active NITI Aayog will emerge as an active and important institution that will play a pivotal role in India's development journey in the years to come. Having served, अब देखिए यहां पे उन्होंने उस बात को एम्फसाइज करा है। कौन सी बात को एम्फसाइज करा है? Having served as the CM in the past, I am very much aware of the importance of actively consulting the states NITI Aayog does precisely that. यानी कि स्टेट को कंसल्ट करा जाए, स्टेट की राय ली जाए, स्टेट का एक ओपिनियन लिया जाए while you are forming और trying to frame a new policy और coming up with a new plan. ठीक है, आगे क्या लिखा है? A pro people, proactive and participative development agenda stressing on, क्या लिख दिया है जी, empowerment and equality is the guiding principle behind NITI Aayog. फिर लास्ट में बताया, through the NITI Aayog we wish to ensure that every individual can enjoy the fruits of development and aspire to lead a better life. यानी कि कहीं ना कहीं जो प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन का बेसिकली फंडा कैसा होता था बच्चों, आप लोगों ने स्कूल में जरूर पढ़ा होगा कि प्लानिंग कमीशन के द्वारा फाइव ईयर प्लान्स बनाए जाते थे। हम फाइव ईयर प्लान्स बना रहे थे, उसमें गोल्स ले रहे थे, उसमें टारगेट्स ले रहे थे, but rarely we were able to achieve that. तो कहीं ना कहीं तो वो वन डायमेंशनल प्लानिंग हो रही थी जो कि आप सारे पहलुओं को अच्छे से ध्यान नहीं देके, बल्कि एक मैक्रो लेवल से, बर्ड आई व्यू से आप ऊपर बैठे हुए हैं, आप हर स्टेट का इंडिविजुअल प्रॉब्लम्स क्या है उनको नहीं समझ रहे हैं और आप सेंट्रल लेवल पे उस प्लानिंग को करने का प्रयास कर रहे थे। कहीं ना कहीं इसलिए प्लानिंग कमीशन का परफॉर्मेंस उतना अच्छा ना रहा। इसीलिए अब नीति आयोग के थ्रू एक डिफरेंट अप्रोच फॉलो करने का प्रयास करा जाएगा, जिससे कि शायद लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में बेहतर इंप्रूवमेंट आए। अब इसमें कुछ डिफरेंशिएटिंग फैक्टर्स जो हैं, इसे एक थिंक टैंक के रूप में देखा जाता है। किसके रूप में देखा जाता है? थिंक टैंक के रूप में देखा जाएगा। यानी कि यह आपको स्ट्रैटेजी बनाने में मदद करेगा, यह आपके लिए प्लानिंग नहीं करेगा, यह आपके लिए प्लानिंग नहीं करेगा। जो प्लानिंग कमीशन पूरा प्लानिंग करके दे देता था और बाकी सबको उसको इंप्लीमेंट करना होता था, वैसे काम नहीं करेगा। It's a think tank, it will help you analyse things and it will help you strategize, but it is not going to plan on your behalf. Facilitator की भूमिका निभाएगा, यानी कि it is not going to do everything for you, it is just going to facilitate things and then eventually the state government and the central government will have to uh, figure things out and they'll have to manage it. Cooperative federalism की बात मैंने आपको बताई। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का मतलब क्या हो गया, हमने डिस्कस करा कि सेंटर और स्टेट दोनों इक्वल रोल्स निभाएंगे, सेंटर और स्टेट दोनों की भूमिका जो होगी बराबर की रहेगी, दोनों को पार्टिसिपेट करने का अवसर दिया जाएगा। इसमें पार्ट टाइम मेंबर्स भी होते हैं, जो कि प्लानिंग कमीशन में नहीं होते थे। इसकी पोजीशन में सीईओ की पोजीशन होती है, सीईओ की पोजीशन होती है, जो कि ऑफ कोर्स प्लानिंग कमीशन में ऐसी कोई भी पोजीशन नहीं हुआ करती थी। चलो अब पॉज करो और मुझे बता दो झटपट मेरे प्यारे लालों कि प्लानिंग कमीशन का मौजूदा सीईओ, सॉरी नीति आयोग का मौजूदा सीईओ कौन है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, quick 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 quick. पांच तक गिनता हूं, जल्दी से लिख दो answer. One two three four five and that's time up. So the correct answer to that is Amitabh Kant. The answer to that is Amitabh Kant. ठीक है जी, Amitabh can and Amitabh Kant. So this is Amitabh Kant. ठीक है जी, अमिताभ कांत जो है वो सीईओ हैं। नॉर्मली इस तरह की डेजिग्नेशन बच्चों नहीं होती है, राइट? इस तरह की डेजिग्नेशन कॉर्पोरेट वर्ल्ड में होती है। तो कहीं ना कहीं सी क्या प्रयास किया जा रहा है कि ब्यूरोक्रेसी का जो रूप है उसे थोड़ा बदल बदल बद, उसमें थोड़ा परिवर्तन कराया जा रहा है, उसको थोड़ा शार्पर क्रिस्पर दिखाने का प्रयास करा जा रहा है कि this is not like the age old institutions जो सिर्फ बातें ही कर रहे थे, प्लान्स बना बना के छोड़ दे रहे थे। तो इनको गो गेटर एटीट्यूड दिखाने के लिए शायद इस तरह की नई पोजीशंस क्रिएट करी गई और इस तरह का नया डेजिग्नेशंस क्रिएट करा गया। ठीक है, बेसिकली मैंने आपको जो ये पांच पॉइंट यहाँ पे लिखे हैं ना, these are all differentiating factors between planning commission and NITI Aayog. NITI Aayog में पार्ट टाइम मेंबर की पोजीशन होती है, वहां पे नहीं होती थी। नीति आयोग में सीईओ की पोजीशन, और ये जीसी का मतलब गवर्निंग काउंसिल है, इस तरह की पोजीशन होती है, वहां पे नहीं होती थी। ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में विश्वास रखता है, लेकिन नहीं, वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़्यादा महत्व देता था। ये फैसिलिटेटर की भूमिका निभा रहा है, मदद करेगा थोड़ी बहुत, इनेबल करने में आपको मदद करेगा, लेकिन सारा काम आपके बिहाफ पे नहीं कर देगा। थिंक टैंक है जो स्ट्रैटेजाइज करने में मदद करेगा, लेकिन आपके बिहाफ पे पूरी प्लानिंग नहीं करेगा, जो कि प्लानिंग कमीशन कर रहा था। चलिए कॉम्पोजिशन ऑफ नीति आयोग को पढ़ते हैं। Very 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 important this portion is बच्चों, आपको ये एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Here you will find the question that I just asked, CEO Amitabh Kant. ठीक है जी, तो आपको बताया है कि भाई कैसा इसका सेटअप रहता है। तो पहला बताया है कि जी इसमें चेयरपर्सन होता है। ठीक है जी, नाराज हो गया आजकल, जूम होने से मना कर देता है, कोई बात नहीं। तो चेयरपर्सन का नाम लिखा हुआ है बेटा, <clears throat> ऑब्वियसली आप बता सकते हैं बेटा चेयरपर्सन कौन होगा? सर जी हाँ सर, प्राइम मिनिस्टर जी होंगे, यानी कि कौन होगा चेयरपर्सन? नरेंद्र मोदी हो गया। उसके बाद में गवर्निंग काउंसिल है, क्या लिखा है यहाँ पे सर? गवर्निंग काउंसिल लिखा है। गवर्निंग काउंसिल में किसका नाम दिया हुआ है आप जरा देखिए। सर बताया हुआ है सीएम, चीफ मिनिस्टर स्टेट का, और जो यूटीज होती हैं यानी कि जो यूनियन टेरिटरीज होती है उसमें सर लेफ्टिनेंट गवर्नर्स होते हैं, उसमें लेफ्टिनेंट गवर्नर्स होते हैं। आप लोगों को इस बार क्विज में भी ये क्वेश्चंस पूछे गए थे, आपको याद होगा हम लोगों ने क्वेश्चन पूछा था आपसे कि दिल्ली का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, और आप लोगों ने बिल्कुल गलत जवाब दिया था उस क्विज में। चलिए कोई बात नहीं, तो यहाँ पे हमारे पास में स्टेट के चीफ मिनिस्टर्स आ गए, लेफ्टिनेंट गवर्नर्स आ गए, ये लोग गवर्निंग काउंसिल में के मेंबर्स हैं। तो आप देखिए these are obviously this is the representation of the state, और स्टेट का रिप्रेजेंटेशन अगर गवर्निंग काउंसिल में है तो obviously state will get a say, उनका भी एक रोल होगा, उनकी भी एक भूमिका होगी। इसके बाद में we have regional councils formed on need basis comprising CMs and lieutenant governors of the region. अलग अलग रीजन के लिए अगर रीजनल काउंसिल बनाने की जरूरत पड़ती है, जब जहां बनाने की जरूरत पड़ेगी तो बनाया जाएगा, और उसमें भी चीफ मिनिस्टर्स और लेफ्टिनेंट गवर्नर्स ही हिस्सा होंगे। मेंबर्स कुछ फुल टाइम मेंबर्स होते हैं, कुछ पार्ट टाइम मेंबर्स होते हैं। पार्ट टाइम मेंबर्स में क्या बोला है, maximum two rotational from relevant institution. Relevant institutions मतलब आप लेके आ सकते हैं जो इंस्टीट्यूशंस हमारे पास में हैं, आरबीआई जैसे या सेबी जैसे या और भी जो अपने पास में गवर्नमेंट के पास में इंस्टीट्यूशंस हैं उनसे नाबार्ड से उठा के ला सकते हैं आप, और उन लोगों को रोटेशनल बेसिस पे दो पार्ट टाइम मेंबर्स को रखा जाता है। ठीक है जी, बहुत ही बढ़िया। इसके बाद में हमारे पास में क्या है, एक्स ऑफिशियो मेंबर्स है, maximum four from council of ministers nominated by PM. ठीक है जी, एक्स ऑफिशियो मेंबर्स, देखिए मैंने आपको यहाँ पे नाम भी बताए हैं। एक्स ऑफिशियो मेंबर्स में राजनाथ सिंह का नाम आपको बताया। कौन है जी बेटा राजनाथ सिंह, जल्दी बताएं, राजनाथ सिंह कौन है? हेलो, राजनाथ सिंह कौन है? ऐसा कैसे चलेगा बेटा, ऐसा कैसे चलेगा, कैसे चलेगा ऐसा? राजनाथ सिंह कौन है बेटा ये तो बताओ यार, ये कोई बात हुई क्या यार? अभी तो आपने देखा था उनको शस्त्र पूजन करते हुए। हम्म, अमित शाह को तो जानते हो, वो कौन है? अमित शाह कौन है? अमित शाह बेटा ये बताने में भी मुझे शर्म आ रही है, है ना? अमित शाह कौन है? होम मिनिस्टर हैं सर। निर्मला सीतामैया कौन है सर? है सर कोई, छोड़िए ना सर, चलो ठीक है, जलील नहीं करता। क्विज में अपन ने सारे पॉइंट्स डिस्कस करे थे और आशा करता हूं कि जो लोग पढ़ने वाले बच्चे हैं, थोड़ा ध्यान रखने वाले बच्चे, उनको ज़रूर इन सवालों के जवाब पता हैं। ठीक है जी, तो राजनाथ सिंह, अमित शाह, निर्मला सीतारमन और नरेंद्र सिंह तोमर, ये जो लोग हैं ये एक्स ऑफिशियल मेंबर्स हैं। These are all सेंट्रल गवर्नमेंट की जो मिनिस्टर्स हैं, कोई फाइनेंस संभाल रहा है, कोई डिफेंस संभाल रहा है, कोई अपना क्या नाम है होम मिनिस्ट्री संभाल रहा है, ये सारे वो लोग हैं जिनको नीति आयोग में नॉमिनेट करा गया है पीएम के द्वारा। स्पेशल इन्वाइटीज़ में एक्सपर्ट्स हो सकते हैं, स्पेशलिस्ट हो सकते हैं, प्रैक्टिशनर्स हो सकते हैं विद डोमेन नॉलेज। यहाँ पे आपको नितिन गडकरी का नाम दिखाई दिया। नितिन गडकरी भी दो मिनिस्ट्री संभालते हैं। उस दिन आपसे पूछा गया था एमएसएमई के बारे में पूछा गया था, प्लस आपसे पूछा गया था अबाउट ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री, है ना। थावरचंद गहलोत हैं, पीयूष गोयल हैं, राव इंद्रजीत सिंह है, ये सारे लोग यहाँ पे आ गए इनवाइट वाले में। सेक्रेटेरिएट दिया हुआ है, एज डीम्ड नेसेसरी बोला हुआ है, जब जहाँ जरूरत पड़ेगी तो बनाया जा सकता है। तो ये नीति आयोग की बात हुई। अब नीति आयोग के बारे में कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स अपने देखते हैं जी। रेलेवेंस ऑफ नीति आयोग में पहली बात बोली है कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म। कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म का मतलब क्या हुआ? बड़ी विचित्र सी बात है sir, on one end you are saying competitive federalism and on the other end you are saying cooperative federalism. ये कैसे हो सकता है सर? या तो हम कंपीट कर सकते हैं या फिर हम कोऑपरेट कर सकते हैं। How can both the things happen? Well देखिए कैसे ये दोनों चीजें हो रही है and both these things are healthy and beneficial for our country. पहला, कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म को आपको बेटा कुछ इस तरीके से समझना है, कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म को आपको कुछ इस तरीके से समझना है कि when there are two when there are two क्या कहते हैं states involved, both these states are competing with each other. I just hope मेरे लैपटॉप का क्या पॉज करा, हाँ तो कहाँ थे, हाँ कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म के बारे में मैं बात कर रहा था बेटा। कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म के बारे में आपको ये ध्यान रखना है कि let us say there are two states involved and both these states want to obviously every state wants to develop and every state wants to increase their standard of living, and uh, तो उसके लिए ज़रूरी होगा कि उनके पास में बेस्ट ऑफ द कंपनीज आएँ, अपना प्लांट सेटअप करें, अपना बिजनेस सेटअप करें। तो जब ऐसा ऐसा कोई मौका होता है तो स्टेट्स जो होंगे वो आपस में कहीं ना कहीं एक हेल्दी कंपटीशन कर रहे हैं to attract the best of the industries, to attract the maximum amount of business. मैंने आपको कभी तो इकोनॉमिक्स में पढ़ाया था तो I had given you the example of vibrant Gujarat और यूपी की समिट के बारे में बताया था, बंगाल के बारे में बताया था कि किस तरीके से वो लोग इस तरह के प्रोग्राम्स करते हैं ताकि मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट चाहे वो बाहर से हो चाहे वो इंडिया से हो उसको अट्रैक्ट करा जा सके और वो लोग अपना पोर्टफोलियो मजबूत कर सकें। तो यहाँ पे कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म भी हो रहा है, यानी कि every state is going to engage in a healthy competition ताकि और अब अगर सारे के सारे स्टेट्स मजबूत हो जाएंगे, सारे के सारे स्टेट्स अगर अपनी पोजीशन, अपने परफॉर्मेंस को सुधारेंगे, तो obviously India will be in a much better state, right. Cooperative federalism की बात मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। यहाँ पे बस सेंटर और स्टेट का एग्जाम्पल आपको समझना है। एक तरफ स्टेट गवर्नमेंट है और एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट है। देखो भाजपा को दिखा दिया है, ठीक है। तो ये जो सेंटर और स्टेट का जो कोऑपरेशन है, दिस ये पहले एब्सेंट था, ये प्लानिंग कमीशन में बिल्कुल एब्सेंट था, but with the help of NITI Aayog ये वाले एंगल को आप एक्सप्लोर कर पा रहे हैं। With the help of NITI Aayog आप इस एंगल को एक्सप्लोर कर पा रहे हैं और इसकी वजह से भी काफी फायदा होगा। So that is again a relevance of NITI Aayog. चलिए इसके बाद में क्या लिखा है, रेलेवेंस ऑफ नीति आयोग में हमने एक और बात रखी है, अकाउंटेबिलिटी। ठीक है जी, अकाउंटेबिलिटी वर्ड का मतलब क्या होता है जी? What do you mean by the word accountability? ये सारे पॉइंट्स आपको आपकी बुक में दिखाई देंगे और उन्हीं पॉइंट्स के बारे में हम इंडिविजुअली बात कर रहे हैं, ठीक है। तो डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अकाउंटेबिलिटी वर्ड का मतलब क्या होता है, जल्दी बताओ सर। अकाउंटेबिलिटी वर्ड का मतलब होवे है जवाबदारी। क्या मतलब होता है सर? जवाबदारी मतलब होता है, आंसरेबिलिटी मतलब होता है, यानी कि आप से मैं ये सवाल पूछ सकता हूं कि why did it not happen, या ऐसा क्या कारण था जिस वजह से ये अचीव नहीं हो पाया, या why were you not able to do it. यानी कि नीति आयोग ने क्या किया कि देखिए, जब आप किसी आ, किसी प्लानिंग के प्रोसेस में, किसी स्ट्रेटेजाइजिंग के प्रोसेस में, किसी गोल सेटिंग के प्रोसेस में पार्टिसिपेशन को बढ़ा देते हैं, आ, ये मैनेजमेंट में आप लोगों को सिखाया जाता था, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव करके एक प्रोसेस होता है बच्चों, एमबीओ बोलते हैं उसको, पीटर एफ ड्रकर की वो शायद दिमाग की उपज है, और उसमें उन्होंने बताया कि मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव एक तरीका होता है जिसके थ्रू क्या किया जाता है कि लोगों को म्यूचुअल गोल सेटिंग करवाई जाती है कि आपसे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे बात करूं और मैं आपको बोल दूं कि बेटा तुमको ना 200 में 180 लेके आना है, जाओ घर जाओ पढ़ाई करो, रैंक लेके आ जाओ। तो ये तो मैंने अपना गोल आपके ऊपर थोप दिया है। You will never be as committed to achieve this goal as you would have been if you would have been a process, if you would have been a part of the goal setting process. तो मैं अगर आपके साथ बैठता हूं, बोलता हूं बेटा ट्वेल्थ में क्या नंबर आए तेरे, CS का तूने अभी तक कितना पोर्शन कवर कर लिया है, तुझे क्या लगता है कि कौन सा तेरा स्ट्रेंथ वाला एरिया है, कौन सा वीकनेस वाला एरिया है, इस एरिया में तो कितना स्कोर करने का आ, आपको लग रहा है कि आप स्कोर कर पाएंगे, ओवरऑल आपके लिए क्या स्कोर एक मैनेजेबल होगा। Let us से आप कहते हैं कि सर 100 नंबर पासिंग मार्क्स है, मुझे लगता है मैं 140 जैसा स्कोर कर सकता हूं।
तो अपने बात करते हैं कि बेटा आपको क्यों लग रहा है कि आपके ये 60 नंबर नहीं आ पाएंगे, कौन से एरिया में आपके नंबर कटने की आपको डर लग रहा है। तो आप बताते हैं कि सर मुझे एक्स वाई जेड एरिया है जहां पे थोड़ा डर लग रहा है, मुझे लग रहा है कि वो एरिया मेरा मजबूत नहीं है। तो अपन बात करते हैं कि उसको कैसे कवर करा जाए। आप मुझे बताओ कि मैं कैसे आपकी मदद करूं, उसके एक्स्ट्रा लेक्चर्स रखवा दूं, या उसके मैं आपको हैंड रिटन नोट्स बना के दे दूं, या उसका मैं आपको रिविजन का एक अलग से कोई मटीरियल तैयार करवा के दे दूं, या उसके लिए मैं आपको दोबारा से कोई एक लेक्चर में उसको अटेंड करवा दूं, तो क्या उसमें इंप्रूवमेंट होने का चांसेस है। तो अपने बात करते करते आप कहते हैं कि हाँ मुझे एक्स वाई जेड चीज़ें कर दीजिए तो सर शायद थोड़ा फ़ायदा हो जाएगा। इवेंचुअली मैं कहता हूँ अब जब ये चीज़ें हो जाती है then can we be looking at a score of 160। तो आप कहते हैं कि हाँ सर ये सब हो जाए तो फिर 160 तो ईजिली मैनेजेबल है, इनफैक्ट मैं 165 170 का टारगेट कर सकता हूँ। तो मैं कहता हूँ चलो फिर तैयारी करते हैं उसी की, let us try and get a score of 170। तो अब जब ये गोल आप लेते हैं, जब आप ये टारगेट लेते हैं, तो ये आपने खुद मेरे साथ बैठ के इस टारगेट को सेट करा है, म्यूचुअल गोल सेटिंग हमने करी है। तो आपका जो इस टारगेट के प्रति कमिटमेंट होगा, आपका जो इस टारगेट के प्रति डेडिकेशन होगा, that is going to be unmatchable, that is going to be unmatchable. इस टारगेट को आप उस टारगेट के साथ कंपेयर ही नहीं कर सकते जो आपके ऊपर थोपा जा रहा है, राइट। तो इसी तरीके से क्या होता है कि यहाँ पे सेंटर और स्टेट दोनों साथ में मिलते हैं तो उनका टारगेट के प्रति डेडिकेशन भी बढ़ता है, एट द सेम टाइम उनकी अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ जाती है, अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ जाती है, जवाबदारी भी बढ़ जाती है। अब आप ये ब्लेम नहीं कर सकते कि भाई हमें क्या पता, सेंटर ने कुछ भी हमारे ऊपर थोप दिया, हमारी थोड़ी ना परेशानी है, हम तो जानते ही नहीं थे, जाओ सेंट्रल गवर्नमेंट से बात करो। सेंट्रल गवर्नमेंट कह रही है कि भाई हमने तो प्लान बना दिया था बहुत अच्छा, स्टेट गवर्नमेंट ने उसको इंप्लीमेंट नहीं किया, जाओ स्टेट गवर्नमेंट को गालियां दो, उनकी गलती है। बट अब जब दोनों ही एक जगह पे बैठे हैं तो ऑब्वियसली एक दूसरे के साथ ब्लेम गेम नहीं खेला जा सकता, ठीक है ना। ब्लेम गेम समझते हैं ना, एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप का खेल चलाया जाता है, तो वो नहीं करके अब अकाउंटेबिलिटी फ्रीज हो जाएगी, पता चल जाएगा कि कौन जिम्मेदार है, किससे बात करनी है इस पर्टिकुलर पॉइंट के बारे में। उसके बाद में हमने लिखा है थिंक टैंक। तो थिंक टैंक की बात भी कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं, अपने इस बारे में बात कर चुके हैं। थिंक टैंक के बारे में भी अपने बात कर चुके हैं कि थिंक टैंक में अपने को ये समझना है सर कि थिंक टैंक के द्वारा नीति आयोग जो है वो आप ऐसा समझो कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड से मैं ना आपको इसकी एनालॉजी देता हूं। एक वर्ड मैंने आपको अभी नया सिखाया, क्या वर्ड बताया? एनालॉजी। एनालॉजी का मतलब होता है कंपैरिजन। एनालॉजी का मतलब होता है कंपैरिजन। लिखिए प्लीज प्लीज, वो जो नोटबुक बनाई थी बचपन में मासूमियत में कभी कि नोटबुक के पीछे सारे मीनिंग्स लिखा करते थे, उस पर आइए प्लीज। तो नीति आयोग का मतलब, सॉरी एनालॉजी का मतलब कंपैरिजन हो गया। मैं आपको कंपैरिजन दे रहा हूँ कॉर्पोरेट वर्ल्ड के साथ, ठीक है जी, बिजनेस वर्ल्ड के साथ मैं आपको इसका एग्जांपल देता हूँ। Let us एक कंपनी है कोलगेट पामोलिव, ठीक है ना, they are planning to increase their sales, वो चाहते हैं कि भाई उनकी सेल्स बढ़ जाए आ, या उनका बिजनेस थोड़ा और अच्छा हो जाए। तो ऑफकोर्स उनके पास में उनका बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का ग्रुप है, उनके पास में उनकी गवर्निंग बॉडी है, आ, बहुत एबल पढ़े लिखे एम्प्लॉयज़ भी हैं। But at the same time you will see a lot of these business organisation take the help of consultants. ये कंसल्टेंट्स के पास में जाते हैं। ये कंसल्टेंट्स जो होते हैं ये कहीं ना कहीं एक थिंक टैंक हैं जो बेहतर तरीके से इस परेशानी को आ, समझने में, इसको सुलझाने में इनकी मदद करते हैं। ठीक है जी। तो इसमें दुनिया के कुछ बड़े कंसल्टेंट्स के अगर मैं आपको नाम बताऊं तो एक बहुत पॉपुलर नाम है मैकिन्सी, एक और बहुत बड़ा ग्रुप है जिसका नाम है बीसीजी, यानी कि Boston Consulting Group. These are some of the these are two of the largest consulting firms in the world. There is McKinsey and there is BCG, Boston Consulting Group. ठीक है जी। तो थिंक टैंक की बात हम कर रहे हैं कि यहाँ पे नीति आयोग जो है कहीं ना कहीं देखिए आप एक फ्लो ऑब्जर्व कीजिए, सीईओ की पोजीशन क्रिएट करी जा रही है, थिंक टैंक जैसा वर्ड जो अगेन कॉर्पोरेट दुनिया का वर्ल्ड है उसको यहाँ पे यूज करा जा रहा है। तो they are trying to project an image of more accountability, of lesser bureaucracy and red tapeism probably. That is what the government has been trying to project. अभी उसमें से कितना अचीव हुआ है ये again uh, remains a question, uh, probably will take time to realize that. अगला जो बात है वो है relevance of NITI Aayog. Relevance of हाँ सॉरी रेलेवेंस ऑफ नीति आयोग का फिफ्थ और लास्ट पॉइंट जो अपने को यहाँ पे बताया हुआ है वो है रेजोल्यूशन ऑफ डिस्प्यूट्स। अब देखिए कोऑपरेटिव बताया, कॉम्पिटिटिव बताया, चाहे कोऑपरेट करो चाहे कॉम्पीट करो, दोनों को साथ में मिलना तो पड़ेगा। किसी से लड़ाई भी करनी है तो उससे मिलना पड़ेगा और किसी के साथ उसका हाथ बटाना है तो भी उससे मिलना पड़ेगा। और अगर आप साथ में आते हैं एक जगह पे and there is someone who is acting as a liaison, यानी कि लिंक आप दोनों के बीच का, आप एक कॉमन एजेंट बन जाते, प्लेयर बन जाते, जो दोनों को एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करने में, दोनों को एक दूसरे के साथ में बातचीत करने में सहायता करता है, मदद करता है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हैं, इनके बीच में इस तरह के जो दो स्टेट्स हैं इनके बीच में अगर कोई डिस्प्यूट आ गया है, अगर गुजरात और राजस्थान में किसी बात को लेके बवाल चल रहा है, डिस्प्यूट चल रहा है, तो उसको भी नीति आयोग मदद कर सकता है सॉर्ट आउट करने में, उसको भी नीति आयोग मदद कर सकता है सॉर्ट आउट करने में। पहले प्लानिंग कमीशन जो था वो ये सारे काम करने में असमर्थ था क्योंकि वो पार्टिसिपेशन ही नहीं रखता था। पार्टिसिपेशन होगा तो ही जाके डिस्प्यूट रेजोल्यूशन भी हो पाएगा। बात समझ में आई बच्चों? हाँ जी सर। इसके बाद में क्या है, इसके बाद में हमें बताया गया है कि एग्जाम्पल दिया है कि जी नीति आयोग ने थर्ड फरवरी 2020 को टाइम्स ऑफ इंडिया में बताया कि भाई advice to states to increase ease of doing business, advice to states to increase ease of doing business. इसका क्या मतलब हुआ? एक एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूँ बेटा, आ, ये एग्जाम्पल क्या है देखिए, आ, शायद आप लोग ये पढ़ पाएँ, नहीं पढ़ पा रहे हैं तो भी मैं आपको बताता हूँ पढ़ के। बेसिकली यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा, लिकर लाइसेंस लिखा हुआ है बेटा, ठीक है, हाँ लिकर लाइसेंस लिखा हुआ है। ये क्या एग्जाम्पल है, मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ? ऐसा बताया गया कि एक इकोनॉमिक सर्वे में कि देखिए आपने ना सेंट्रल गवर्नमेंट को गालियां दे रखी है कि भैया ब्यूरोक्रेसी है और ये है वो परेशानी है, आप उसको सुधारते नहीं है, हमारे स्टेट में डेवलपमेंट नहीं हो रहा वगैरह वगैरह वगैरह। But let us look at the ground reality. और ये ग्राउंड रियलिटी में क्या देखा गया कि इस इकोनॉमिक सर्वे में एक सिंपल सा उदाहरण दिया गया कि अगर कोई व्यक्ति ना आपके स्टेट में एक रेस्टोरेंट खोलना चाहता है तो उसे कुछ 43 लाइसेंसेज अवेल करने पड़ते हैं, 43 लाइसेंसेज अवेल करने पड़ते हैं। अब इसमें कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, there is liquor licence, there is eating house licence, ठीक है, fire safety licence, music play करने के लिए आपको म्यूजिक लाइसेंस चाहिए, साइनेज होर्डिंग वगैरह लगाने के लिए आपको साइनेज का लाइसेंस चाहिए, F S S A I जो फूड सर्व कर रहे हैं आप उसमें आ, सारा सफाई का और सब चीज़ों का ध्यान रखा जा रहा है कि नहीं, उसके लिए F S S A I का लाइसेंस चाहिए, हेल्थ ट्रेड लाइसेंस चाहिए। आपने देखा होगा कई बार बच्चों अवर अहमदाबाद पे, अवर VADODARA, अवर सूरत के जो ये पेजेस हैं उनमें दिखाया जाता है कि भाई आज इन लोगों ने जब फलानी स्वीट्स वाले के यहाँ पे या डिकाने स्वीट्स वाले के यहाँ पे रेड करा और देखा कि भाई उनकी मिठाइयाँ फ्रेश थी कि नहीं, उनके पास में जो पनीर या मावा है वो फ्रेश है कि नहीं। तो <clears throat> ये अथॉरिटीज़ होती हैं जो आती हैं। हेल्थ ट्रेड लाइसेंस हो गया, शॉप एंड एस्टैब्लिशमेंट लाइसेंस जिसको अपने यहाँ पे गुमास्त धारा कहा जाता है गुजरात में, ये लाइसेंस चाहिए। लिफ्ट का लाइसेंस चाहिए। लिफ्ट में भी आप देखा कि लिफ्ट में यानी कि एलिवेटर्स में आप लोग बहुत बार चढ़े होंगे, बट आपने शायद देखा नहीं होगा उसके कहीं ना कहीं कॉर्नर में आपको एक लाइसेंस दिखा हुआ रहेगा। तो लिफ्ट ऑपरेट करवाने के लिए भी आपको एक लाइसेंस चाहिए बच्चों। और लास्ट है अपना एनवायरनमेंट क्लियरेंस लाइसेंस। तो इस तरीके के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। तो तकरीबन 43 लाइसेंसेस चाहिए। अब मुझे आप एक बात बताओ, लिक्कर का स्टेट गवर्नमेंट का रोल है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का रोल है? सर स्टेट गवर्नमेंट का रोल है।
फायर सेफ्टी स्टेट गवर्नमेंट का रोल है, साइनेज में स्टेट गवर्नमेंट का रोल है, लिफ्ट में स्टेट गवर्नमेंट का रोल है, हेल्थ एंड ट्रेड में स्टेट गवर्नमेंट का रोल है, शॉप्स एंड एस्टैब्लिशमेंट में स्टेट गवर्नमेंट का रोल है। यानी कि होता क्या है कि पूरी जो लिस्ट है उसमें मैक्सिमम तो स्टेट गवर्नमेंट्स के, और वो भी कौन सा म्युनिसिपल लेवल पे हैं, शायद म्यूनिसिपल लेवल के ये लाइसेंसेज हैं, तो ये तो कंप्लीटली स्टेट गवर्नमेंट के हाथ की चीज है। तो उनको अपने यहाँ पे क्या करना पड़ेगा जी, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ाना पड़ेगा। उनको अपने यहाँ पे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ाना पड़ेगा। जब वो ये ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ाएँगे तभी जाके नीति आयोग भी शायद अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर पाएगा। जो नीति आयोग का ऑब्जेक्टिव है कि भाई अपने को बेटर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग देना है हर स्टेट को, हर व्यक्ति को, तो उसके लिए ये सारी चीज़ों को स्ट्रीमलाइन करना पड़ेगा और इसके लिए सबसे पहला कदम उठाना पड़ेगा स्टेट्स को और इनको अपना ease of doing business improve करना पड़ेगा। हम लोगों ने पीछे जब हम लोग पढ़ रहे थे बिजनेस एनवायरनमेंट, वहाँ पे अपन ने ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के बारे में काफ़ी सारी बातें करी थी, आपको याद होगा। प्रॉपर्टी को लेना, कंस्ट्रक्शन का काम करवाना, ये सारी चीज़ों के ऊपर में डिटरमाइन होता है कि ईज़ ऑफ डूइंग का कैसा है पोजीशन। और अपन ने देखा था कि इंडिया ने रिसेंट ईयर्स में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करा है अपनी रैंक में, याद है कि नहीं बच्चों? तो इसी तरीके से स्टेट्स को भी इस दिशा में काम करना चाहिए। स्टेट्स भी जब इस दिशा में काम करेंगे तभी जाके आ, शायद ये ब्यूरोक्रेसी थोड़ी कम होगी और काम करना आसान हो पाएगा, राइट? ठीक है। टेक्निकली देखने जाएँ तो बच्चा एक किराना दुकान खोलने के लिए भी तकरीबन 28 लाइसेंसेस की ज़रूरत है आपको। अब बताइए कहाँ ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस आएगा फिर, है ना? अपने किताबों में बहुत बार आप देखेंगे single window clearance, single window ये वो, बट होता कहाँ है जी? कहाँ सिंगल विंडो में आपको लिकर और फायर, और हमने तो फायर का लाइसेंस जब ये सूरत में आग लगी थी, it was a very very unfortunate event of course, a lot of kids lost their lives, a lot of parents uh, were left in grief. Uh, we understand that, we feel really bad about that. And then there was this drive to shut down all coaching classes all across Gujarat, and our coaching class was also shut down for about a month or a month and a half. And then there was uh, guidelines were being issued about uh, uh, smoke detectors, जो आप अगर देखेंगे तो हमने इंस्टॉल करा हुआ है यहाँ पे, fire safety equipments, fire extinguishers, radium direction signals, alarm system, all of that was being installed by us, uh, because of course we also wanted to be as safe and secure for our students as possible. But then if you look at it, even till date, uh, fire safety licenses have not been granted. A provisional license was granted to us and a lot of other coaching classes, and they were allowed to resume their business. But still, we are waiting for another tragedy to happen probably, and then we'll again get in action, and then again a drive will be conducted and everybody would be harassed. Right now, uh, there is uh, all the time in the world. I mean, if you could just come up with whatever guidelines that you have, uh, all coaching classes and teachers, uh, I would, uh, I'm not saying this just because I am a teacher, uh, but then I genuinely believe that uh, we are in one of the noblest profession wherein we genuinely want to contribute and want to make a difference. And probably that, see, of course, uh, the, there is that element of money involved, but then uh, all of us have uh, other avenues and opportunities to make money. But then if we choose to get into a career profession like this, there has to be some amount of uh, nobility in a person to get into the profession of teaching, because in today's time, honestly, if you ask me, it's a thankless job. Uh, the kids don't want to respect you. The parents consider you as just someone who's interested in charging the fees. You have a strong connect with the students, you have a lot of affection, but then uh, most of the times it gets underappreciated. So of course it's a thankless job, and if still somebody is taking this uh, profession, I, I seriously believe that there is a certain amount of nobility in him. So we will be more than happy to shoulder whatever responsibility is bestowed on us, whatever guidelines are being drafted. हम तो खुद चाहेंगे फटाफट उसको कंप्लाई uh, करके उस लाइसेंस को अवेल करें। उस लाइसेंस, ये प्रोविजनल लाइसेंस को लेने के लिए भी कम से कम हम 20 बार शायद म्यूनसिपैलिटी गए, खंडेराव मार्केट गए, बादामड़ी बाग में जो ऑफिस है वहाँ गए, फायर ब्रिगेड के जो अपना क्या नाम है उस जगह का जो शिवा आइडल है बहुत बड़ा, सुरसागर, वहाँ गए, वहाँ की ऑफिस में गए और कुछ 20 चक्कर काटने के बाद में शायद एक प्रोविजनल लाइसेंस हमें मिला। तो आप समझ सकते हैं कि अगर हमारे लिए जिनके पास शायद थोड़ा समय है, थोड़े फाइनेंशियल फ्रीडम भी है और थोड़ी पढ़े लिखे होने की वजह से अगर कोई एप्लीकेशन ड्राफ्ट करनी है, कुछ अटैच करना है, कुछ सबमिट करना है, वो समझ भी है, उनके लिए अगर इतना मुश्किल होता है, तो अगर कोई किराने की दुकान खोलना चाहता है और आप उससे एक्सपेक्ट करते हो कि वो 28 लाइसेंसेस के लिए अप्लाई करे, तो बेचारा कैसे कर पाएगा? तो इसकी ज़रूरत है कि उसे सिंप्लीफाई करा जाए और इस प्रोसेस को आसान बनाया जाए, राइट? तभी बिजनेस हो पाएगा, तभी लोग समझ पाएंगे कि कैसे इसको हैंडल करना है, राइट? आज अपनी डिस्कशन को यहाँ पे रोक देते हैं और इसके बाद में हम आरबीआई वगैरह का जो पोर्शन है उसको प्रोसीड करेंगे। ठीक है जी, आपको एक छोटा सा क्वेश्चन के साथ मैं छोड़ता हूँ। ये इमेज है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, राइट?
मुझे बताइएगा। आई मीन ऑफ कोर्स जो लोग थोड़े इंट्यूटिव हैं और ऑब्जर्वेशन स्किल्स जिनके अच्छे हैं, इस इमेज को देख के उनको समझ में आ जाएगा what place is this. Your question is what place is this, which city is this, and why have I put this image over here. ठीक है, I will repeat, ये जो इमेज है ये कौन सी जगह की है, किस शहर की है और क्यों मैंने इस शहर की इमेज को यहाँ पे रखा है। कमेंट सेक्शन में मुझे ये आंसर दीजिए। The first person to give the answer would be declared as a winner and that's it. Have a good day guys, stay safe.